आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं गुम्ला विशेश सत्र बुलाकर सरना कोड लागू करने के लिए भीमार्मी भारत एक्ता मिशन के द्वारा गुम्ला में शहीद चोक जाम कर दिया गया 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 आवाहन किया गया गया इस दोरान जाम होने से जहारखंड 36 गड़ मार्ग गुम्ला सिम्डेगा मार्ग गुम्ला राची मार्ग गुम्ला लोहरदगा मार्ग तीन घंटे तक अवरुद हो गया गया बाद में पुलिस के द्वारा आंदोलनकारियों को हिरासत में लेकर गुम् आर्मी के सदस्यों ने मुख्य मंत्री हमंत सोरें से विशेश सत्र बुलाकर सरना कोड लागू करने की मांग कर रखे हैं नहीं लागू होने पर आगे भी आंदोलन जारी रखने का निर्ने लिया गए जाम रहने के कारण यातयात विवस्था बादत रही इधर आंदोलन कारियों ने कहा की किहमंत सरकार ने इस आंदोलन को कुछलने का काम किया है जो आने वाले समय में रमन सरकार के लिए घातक सिद्ध होगा आंदोलनकारी नेता ने कहा कि आगे रणीती बना कर सरना कोड जब तक लागू नहीं होता है तब तक आंदोलन जारी रहेगा रमला से अजित सोनी की रिपोर्ट आगे की रणीती बना किया जाई देखिए आगे आगे देखते रहें कि क्या का होता है हो सकता है आने वला समय में यदि सरना कोड लागू नहीं करता है तो हेमान सर्वन को भुगतने के लिए कोई नहीं रोप सकता है भीम आर्मी एक समाजिक संगठन है और हमन सरकार के दुवारा सत्र बुलाने के बावजूद भी सरना कोड लागू नहीं कर रहे हैं इसके खिलाफ में सरना समेती दुवारा एक चक्का जाम चिया गया था इस चक्का जाम में भीम आर्मी के भारत एकता मिशन दुवारा इसको समर्थन दे रहे हैं और अगर सरना कोड अगर नहीं लागू कर रहे हैं तो सरना समेती के दुवारा और भीम आर्मी के दुवारा एक व्याप्त बैठक करकिया जाएगा और इस बैठक में निर्ने लिया जाएगा कि ये सरकार को रन्निती क्या है और इस सरकार को रन्निती को जानते हुए हम आनुदोनंग करने के लिए तैयार हैं भेमार्मी के दुआरा